देश की सिमाओं की रक्षा में दिन रात लगे हमारे वीर जवानों के साथ चट्टान की तरख खड़े हैं उनकी वीरता, उनके कौशल, उनकी सुझबुच पर देश अटूट विश्वास रखता है इस सर्वदर ये बैटक के माध्यम से मैं सहीदों के परिवारों को भी विश्वास दिलाता हूँ कि पुरा देश उनके साथ है, पुरा देश उन्हें नमन करता है साथियों पुर्वी लदाख में जो हुआ उसको लेकर आपने रक्षा मंत्री जी और विदेश मंत्री जी को सुना भी और प्रेजेंटेशन को भी देखा न वहां कोई हमारी सीमा में गुसाया है, नहीं कोई गुसा हुआ है, नहीं हमारी कोई पोस्ट किसी दूसरे के कबजे में है लदाख में हमारे बीज जाबाज सहीद हुए, लिकिन जिनों ने भारत माता के तरफ आँख उठा कर देखा था, उन्हें वो सबक सिखा कर गए हैं, उनका इशावर्य, ये बलिदान हमेशा हर भारतिय के मन में अमीट रहेगा, साथियों निश्चित तोर पर चीन द्वारा एलेसी पर जो किया गया है, उससे पुरा देश आहत है, आक्रोशित है, ये भावना हमारी इस चर्चा के दौरान भी आप सब के माध्यम से बार-बार प्रगट हुई है, मैं आपको भी आस्वस्त कर रहा हूँ, कि हमारी सेना देश की रक्षा के लिए कोई कसर नहीं छोड रही है, डिप्लोईमेंट हो, एक्षन हो, काउंटर एक्षन हो, जल थल नभ में हमारी सेनाओं को देश की रक्षा के लिए जो करना है, वो कर रही है, आज हमारे पास ये capability है, कि कोई भी हमारी एक इंच जमीन के तरफ आँख उटा कर भी नहीं देख सकता है, आज भारत की सेनाएं हर सेक्टर में एक साथ मोग करने में पूरी स्तरफ सक्षम है, ऐसे में हमने जहाँ एक तरफ सेना को अपने स्तर पर उचीत कदर उठाने के छुट दी है, वहीं दूसरी तरफ डिप्लोमेटिक माध्यमों से भी चीन को अपनी बात दो टूंक स्पष्ट कर दी है, भारत पीस और फ्रेंड्शिप चाहता है, लेकिन अपनी स्ववरेनिटी की रक्षा हमारे लिए सर्वो परी है, और आप समने भी इसी भाव को प्रगट किया है, साथियों, बीते पांच बर्षव में देश ने अपनी सीमाओं को सुरक्षित करने के लिए बॉर्डर एरिया में इंफरसेक्टर डेवलेप्मेंट को प्रात्फिक्त आ दी है, हमारी सेनाओं की दूसरी आवश्यक्ताओं जैसे फाइटर फ्लेंज, आदूनिक हैलिकॉप्टर, मिसाइल डिफेंस सिस्टिम, आदी पर भी हमने बहुत बल दिया है, नए बने हुए इंफरसेक्टर की वज़े से, खासकर LAC में, अब हमारी पैट्रोलिंग की केपेसिटी भी बढ़ गई है, पैट्रोलिंग बढ़ने की वज़े से, अब सतक्ता बढ़ी है, और LAC पर हो रही गतिवीदियों के बारे में भी, समय पर पता चल रहा है, जीन खेत्रों पर पहले बहुत नजर नहीं रहती थी, अब वहाँ भी हमारे ज़वान अच्छी तरह से मॉनिटर कर पा रहे हैं, रिस्पॉंड भी कर पा रहे हैं, अब तक जीन को कोई पूछता नहीं था, कोई रोकता टोकता नहीं था, अब हमारे जवान डगर डगर पर उन्हें रोकते हैं, उन्हें टोकते हैं, बहतर हो रहे इंस्पास्टर से, एक मदद ये भी मिली है, कि हमारे जवान, जो उस कठीन परिस्थिति में वहाँ तैनात रहते हैं, उन्हें साजों सामान पहुचाने में आसानी हुई हैं, साथियों, राष्ट हीत, देश वास्यों का हीत, हमेशा हम सभी की सर्वोच्च प्रात्विक्ता रही हैं, चाहे ट्रेड हो, कनेक्टिविटी हो, काउंटर टर्रिजम हो, भारत ने कभी किसी बाहरी दबाव को स्विकार नहीं किया है, राष्ट्रिय सुरुक्षा के लिए जो भी जरूरी कारी है, जो भी जरूरी इंफरस्टेक्चर का निर्मान है, उसे इसी तरह तेज गती से आगे भी किया जाता रहेगा, मैं आप सभी को, सभी राजनितिक दलों को फिर से आस्वस्ट करता हूँ, कि हमारी सेनाएं सीमाओं की रक्षा करने में पूरी तरह सक्षम है, हमने उन्हें यथोचित कारेवाई के लिए पूरी छूड़ दी हुई है, आप सभी ने इस बैटक के लिए अपना समय दिया, अपने मुल्यवान सुझाव दिये, इसके लिए मैं सभी दलों का, आप सभी ने तुरुत्वगण का, रुदय से बहुत-बहुत आभार व्यक्त करता हूँ, और आपके सुझाओ, आगे की रणनिती में बहुत लाब करता हूँगे, यह मुझे पुरा विश्वास है, मैं फिर एक बार इस एक्ता का संदेश देने में, आप जो बढ़ चट करके आगे आये हैं, वे सेना का मोरल तो बढ़ाएगा, देश के लोगों की हिम्मत बढ़ाएगा, लेकिन दुनिया को भी जो संदेश जाना चाहिए, वो पहुँचेगा, और इसलिए आज की मिटिंग में आपकी यह सकारत वक्त भूमिका का बहुत मुल्य है, उसका बहुत अइतिहासिक महत्प है, और इसलिए भी आप सभी अभ भनेवाद करता हूँ, नमस्कार देश की सिमाओं की रक्षा में, दिन रात लगे हमारे वीर जवानों के साथ चट्टान की तरख खड़े हैं, उनकी वीरता, उनके कौशल, उनकी सुझ-बुझ पर देश अटूट विश्वास रखता है, इस सर्वदर ये बैटक के माध्यम से, मैं सहीदों के परिवारों को भी इविश्वास दिलाता हूँ, कि पुरा देश उनके साथ है, पुरा देश उन्हें नमन करता है, साथियों, पुर्वी लदाख में जो हुआ, उसको लेकर आपने रक्षामंत्री जी,